नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel MS digitals में। आज के इस वीडियो में ITI की जो मार्कशीट होती है और जो एनटीसी सर्टिफिकेट होता है और जो कंसोलिडेट कंसोलिडेटेड मार्कशीट होती है उसे आप कैसे डाउनलोड करेंगे उस विषय में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। एकदम आसान तरीका बताएंगे जिससे आप अपना जो कंसोलिडेटेड मार्कशीट है और जो एनटीसी का सर्टिफिकेट है वो डाउनलोड कर पाएंगे। उम्मीद है हमारी बताई हुई जानकारी आपको जरूर पसंद आएगी। पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, साथ ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करेंगे। देखिए, इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल ओपन करना होगा। किसी भी ब्राउज़र पर आपका जो भी मनपसंद ब्राउज़र गूगल ओपन कर लीजिए और गूगल पर आपको सर्च करना होगा एन सी वी टी और फिर उसके बाद एम आई एस, मतलब N C V T M I S. ये देखिए इस तरह से आपको लिख लेना है और इसे सर्च कर लेना है। जैसे ही आप इसे सर्च करेंगे, देखिए हम आपको करके भी दिखाते हैं। यहाँ पर देखिए आपको ये वेबसाइट दिखाई देगी और इसके नीचे लिखा आएगा N C V T M I S. यहाँ पर आपको N C V T M I S जो लिखा आ रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। चलिए क्लिक भी कर लेते हैं। अब देखिए वेबसाइट का ये होम पेज आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। Ministry of skill development and entrepreneurship, यहाँ पर आपको ये लिखा हुआ दिखाई देगा। यही वो पोर्टल है जहाँ से आप ये देखिए यहाँ से जाते हैं आप और यहाँ से आप अपना जो सर्टिफिकेट है और मार्कशीट है ये सारी चीज़ें यहाँ से आप डाउनलोड करते हैं। ये देखिए एनटीसी सर्टिफिकेट, यहाँ पर आप जब क्लिक करेंगे तो इस तरह से यहाँ पर आपको ये दो डिटेल फिल करना है और उसके बाद सर्च करना है। तो कई बार क्या हो रहा है, अभी यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट मिल ही नहीं रहा है, साथ ही कंसोलिडेटेड मार्कशीट भी आपकी डाउनलोड नहीं हो पाती है, आपका जो एनटीसी सर्टिफिकेट है वो भी आपका यहाँ से डाउनलोड नहीं हो पा रहा है। तो ये सारी चीज़ें डाउनलोड करने के लिए हम आपको एकदम ईजी प्रोसेस बता रहे हैं कि आपको ये सब कैसे करना है। तो चलिए ये प्रोसेस जान लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सिर्फ ट्रेनी वाला जो ऑप्शन है ये देखिए ट्रेनी, यहाँ पर आपको जाना है और यहाँ पे नीचे देखिए आपको एक ट्रेनी प्रोफाइल का ऑप्शन आता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ध्यान रखिएगा ट्रेनी प्रोफाइल पर ही आपको क्लिक करना है। अब देखिए अब यहाँ पर आपको ये सारी डिटेल फिल करने के लिए कहेगा। यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, आपका जो फादर्स या गार्जियन नेम है वो है, आपका डेट ऑफ बर्थ है, उसके बाद जो कैप्चा कोड है वो, ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल करनी है और उसके बाद आपको यहाँ पर सबमिट करना है। तो चलिए हम ये सारी जो डिटेल है एक एक करके सारी फिल कर लेते हैं और फिल करके आपको चेक करके दिखाते हैं कि ये सारा प्रोसेस आपको कैसा होगा। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर लेंगे। तो रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो आपको आपका जो सर्टिफिकेट है वहाँ पे मिल जाएगा या एडमिट कार्ड है वहाँ पर भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको सिर्फ रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है, ना कि रोल नंबर। तो ध्यान रखिएगा आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर लिख लेना है इस तरह से। ये देखिए हमने एक रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर फिल कर लिया है। अब देखिए इसके बाद नीचे को आपको जो फादर्स नेम है वो फिल कर लेना है, या फिर फादर्स नहीं है गार्जियन है तो गार्जियन नेम फिल करना है आपको, तो वो भी हम कर लेते हैं यहाँ पर।
एक चीज़ विशेष ध्यान रखिएगा कि जब आप गार्जियन नेम फिल करेंगे तो जैसा आपके जो मार्कशीट में गार्जियन नेम लिखा हुआ है सेम वैसे ही फिल करना है। यदि एस एच डॉट लिखा हुआ है आगे आपके नाम के आगे तो वही फिल करना है आपको, या डायरेक्ट नाम है तो नाम फिल करना है। यदि आपका नाम यहाँ मैच नहीं करेगा तो आपकी डिटेल ओपन नहीं होगी, ये ध्यान रखिएगा। तो बिल्कुल आपका जो मार्कशीट में जो नाम है वही यहाँ पर फिल कर दीजिएगा। चलिए अभी आगे आपका डेट ऑफ बर्थ, अब देखिए डेट ऑफ बर्थ जब आप यहाँ पर टाइप करेंगे तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि कीबोर्ड से या मोबाइल से यहाँ पर टाइप कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम आपको टाइप करके भी दिखा देते हैं। इस तरह से यदि हम यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ टाइप करेंगे तो ये डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर नहीं लेता है। आप जब तक ये जो बॉक्स में बने हुए सन और मंथ और डेट से सिलेक्ट नहीं करेंगे तब तक ये डेट ऑफ बर्थ नहीं लेगा। चलिए हम आपको करके भी दिखा देते हैं। ये देखिए हम एक कैप्चा कोड यहाँ पर फिल कर ले रहे हैं और सबमिट करके दिखाते हैं आपको। जैसे ही आप सबमिट करेंगे ये देखिए यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ नहीं लेगा क्योंकि इसे आपने टाइप करके लिखा हुआ है, इसलिए आपको डेट ऑफ बर्थ टाइप नहीं करना है। आपको यहाँ से देखिए इस तरह से सिलेक्ट करना है डेट ऑफ बर्थ को, महीना दिन, सन महीना और यहाँ पर डेट। चलिए अब ये जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है ये कैप्चा कोड आप यहाँ पर फिल कर लेंगे। ये नीचे जिस तरह से दिखाता है उसी तरह का कैप्चा कोड लिखना है आपको और सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे देखिए आपका ये डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह से। चलिए स्क्रॉल डाउन करते हैं हम नीचे। अब देखिए यहाँ पे आपको सारा डिटेल दिखाई देगा, आपने किस सन में कौन सा ईयर की एग्ज़ाम दी है उसकी मार्कशीट आपको यहाँ पर दिखाई दे देगी। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर फीस पैड है या नहीं है वो दिखाई देगा, आपका ईयर दिखाई देगा, कितने आपको मार्क्स मिले हैं कौन-कौन से वो दिखा देगा। ये सारी डिटेल आपको यहाँ पर दिखाई देगी। ये देखिए ईयर दिखा रहा है, ईयर वन और ईयर टू। यदि दो साल का कोर्स है तो दो दिखाएंगे, एक साल का है तो एक ही डिटेल दिखाएगी आपको। तो यहाँ से आप अपनी मार्कशीट डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखिए नीचे की तरफ में यहाँ पर आपको प्रिंट सर्टिफिकेट का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है और नीचे कंसोलिडेटेड मार्कशीट जो है आपकी वो दिखा रही है कंसोलिडेटेड। तो आपको यहाँ पर दोनों ही चीज़ डाउनलोड कर सकते हैं आप क्लिक करके। तो सबसे पहले हम यहाँ पर प्रिंट सर्टिफिकेट इस पर क्लिक करेंगे और आपको सर्टिफिकेट डाउनलोड करके दिखाएंगे। ये देखिए आपका ये सर्टिफिकेट यहाँ से इस तरह से डाउनलोड हो जाएगा। जैसे आप क्लिक करेंगे ये आपका जो एनटीसी का सर्टिफिकेट है, नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट, वो आपके सामने यहाँ पर ओपन हो गया है। तो इस तरह से आप अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। इसी तरह नीचे आपको एक और लिंक दी हुई है जिसमें आपको कंसोलिडेटेड मार्कशीट का दिया गया है, तो आप वहां से आपकी जो कंसोलिडेटेड मार्कशीट है वो भी डाउनलोड कर पाएंगे। तो हमें उम्मीद है हमारी ये जो बताई हुई जानकारी है आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा ताकि दूसरे लोग भी इसे डाउनलोड कर सकें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की किसी अच्छी सी नई जानकारी के साथ।